दोस्तों, आज आपको हम 20 ऐसे इंसेक्ट का नाम बताएंगे जो अगर इन, इस इंसेक्ट को अगर आप पहचान जाएंगे तो आपको बताएं कि आपको इसको किल करने में बहुत ही आसानी होगी। आपको हम बता दें कि ये इंसेक्ट ऐसे हैं जो बहुत ही घातक साबित होते हैं आपके पौधे के लिए। और सबसे बड़ी बात ये कि आप इस इंसेक्ट को पहचानना नहीं सीखेंगे तो कहीं न कहीं आपको बताएं कि आपके जो खर्चे हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और आपके पास इंसेक्ट कुछ और लगा है, किसी और का दवा ला के छिड़काव आप करते हैं, तो इसलिए इससे आपको निजात नहीं मिलता। तो सबसे पहले आपको हम बता दें कि इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा और बहुत ही नॉलेजफुल होगा। दोस्तों, सबसे पहले अगर हम इंसेक्ट की बात करें तो सबसे जो पहला इंसेक्ट आता है Aphids. Aphids के लिए अगर हम बात करें तो ये एक ये सकिंग पेस्ट कीड़े होते हैं जो देखने में हल्के हरे रंग के होते हैं, जो पौधे की पत्तियों और कोमल टहनियों पर चिपके ये आपको मिल जाएंगे। आपको हम बता दें करते क्या ये है कि बहुत धीरे धीरे रेंगते हैं और पौधे से रस चूसना शुरू करते हैं। और एक समय ऐसा आता है कि पत्तियों के पीछे भी ये रहते हैं। कभी-कभी जब धूप आता है तो धूप में पत्तियों के पीछे रहते हैं और पीछे रहने के कारण वहाँ पे अंडे देते हैं। अंडे दे के अपनी संख्या को बहुत तेज़ी से ये बढ़ाते हैं। इसको Aphids कहते हैं। उसके बाद हम दूसरे नंबर पर अगर बात करें तो Jassid, आप जानते होंगे Jassid भी बहुत ही खतरनाक है। ये छोटे पत्तियों पर निर्भर रहने वाले ये पेस्ट हैं। जैसे आपको बता दें कि नए कोमल पत्तियों को रस चूस कर अपना ये पेट भरते हैं। जितनी जितनी नई पत्तियां निकलती हैं उस पत्तियों को रस ये चूस जाते हैं। और आपको हम बता दें कि गर्म और ड्राई जलवायु इनके लिए पनपने के लिए बहुत बेस्ट रहता है। पत्तियों से जब सैप निकल जाने के कारण पत्तियां पीली हो जाती है और गोलाकार हो जाती है, पत्तियां पूरी फोल्ड हो जाती है और ये Jassid के कारण होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि उसके अगला जो इंसेक्ट है Whitefly. Whitefly को आप जानते होंगे तो ये बहुत ही खतरनाक है। अगर आपके पौधे में Whitefly अगर लग जाता है तो जल्दी जाता नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि इसकी, इसको कैसे आप पहचानेंगे, इसके सुई जैसी संरचना होती है जिसे इसकी पत्तियां, पत्तियों को पूरा रस ये चूस जाती हैं। और जब पत्तियों को रस चूसने के बाद होता है क्या है कि पत्तियों पे स्पॉट स्पॉट जगह जगह दिखने लगता है। और इससे होता है क्या है कि ये पत्तियों को जो निचले वाले भाग होते हैं, निचले वाले भाग से ये भोजन बनाते रहते हैं और ये जीवित रहते हैं। दोस्तों, आपको बताते हैं कि ये जो Whitefly होते हैं, Whitefly को आप बहुत आसान तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन पहले इंसेक्ट के बारे में हम बता लें, उसके बाद हम बताएंगे कैसे इसको कंट्रोल करना है। दोस्तों, उसके बाद हम बता दें कि जब Grasshopper का आप नाम जानते होंगे तो जिसे टिड्डा कहते हैं, ये इसका भी प्रकोप बहुत तेज़ी से होता है। और आपको बता दें कि ये करता क्या है, ये काट कर और चबाकर घास को अच्छे तरीके से खा जाता है और पत्तियों को झाड़ियों के आदि खाकर नष्ट करते रहते हैं। बता दें आपको कि ये कम समय में बहुत बड़ा नुकसान करते हैं आपके पौधे के लिए।
उसके बाद अगर अगला हम बात करें तो अगला इंसेक्ट का नाम है cricket. ये एक अलग तरीके से आपको लगता होगा, लेकिन आपको बताएं कि इसका काम क्या है कि यह पत्तियों को काटता है और चबाता भी है, और चबाने के साथ साथ ये झाड़ियों को झाड़ियों को पूरा अच्छे तरीके से खाकर नष्ट कर देता है और कम समय में बहुत तेज़ ये ज़्यादा मात्रा में नुकसान करता है। ये सेम Grasshopper की वैरायटी होती है, लेकिन ये भी बहुत ख़तरनाक होता है। उसके बाद हम बता दें आपके कि आपके पौधे में slug बहुत तेज़ लगता है और slug से इतने परेशान गार्डनिंग वाले लोग होते हैं कि अगर slug लग जाता है जल्दी दूर नहीं होता है। हम इस सोल्यूशन आपको बताएंगे। slug क्या है कि चौड़े पत्ती वाले पौधे को घास पर जीवित रहते हैं और ये आपके गार्डन को अच्छा खासा नुकसान पहुंचा जाते हैं। ये पौधे के सभी भागों जैसे पत्तियाँ, तने, जड़ और यहाँ तक कि बीज को भी भोजन अपना बना लेते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें snail, snail भी बहुत ख़तरनाक इंसेक्ट है। जैसे घोघा बड़े और छोटे आकार के होते हैं, जिस snail को घोघा ही कहते हैं। ये बड़े और छोटे आकार के भी होते हैं। ये पौधे के लगभग हर हिस्से को अपना भोजन बनाते हैं। कई snail फंगी या मशरूम को अपना शिकार बनाते रहते हैं। ये बहुत ही खतरनाक होते हैं snail. उसके बाद अगर हम बात करें Thrips, Thrips ये बहुत ही खतरनाक है। ये पौधे के जैसे फल और फूल और पत्तियों का जो रस होता है उसको चूस कर पौधे को नुकसान पहुंचाता है, ताकि इसके कारण पत्तियां पीली होकर सूख कर मर जाती है। आपको बता दें कि इस पौधे पर हमला बहुत तेज़ी से करते हैं और जब पत्तियां पूरी तरीके से बेरंग हो जाती है, बेरंग होके मुरझाने लगती है। और आपको बता दें कि ये कई वायरल डिजीज को भी संभावना देते हैं आने के लिए आपके पौधे पे, तो ये Thrips की वजह से होता है। उसके बाद हम बता दें जो Cutworm होता है, Cutworm भी बहुत ख़तरनाक है। ये नन्हे और नए पौधे को काट के गिरा देते हैं और आपको पता नहीं चलता और पौधा आपका सूख जाता है। ये पौधे के मिट्टी की सतह के पास या उनके नीचे के स्थान पर काट कर खा जाता है। जैसे लगता है कि प-, जो पौधा हमारा छोटे-छोटे पौधे होते हैं, कभी-कभी देखते होंगे आप, जो जड़ से पौधा गिर जाता है और जड़ से सूख जाता है तो वहाँ पे Cutworm लगे होते हैं, उसको काट जाते हैं। जब उसको काट देते हैं तो पौधा मेरा सूख जाता है। उसके बाद हम बता दें आपको कि जो नेक्स्ट है Cabbage caterpillar, ये बहुत तेज़ी से खाना बनाने वाले इंसेक्ट होते हैं जो बंद गोभी और उसके अन्य किस्मों को खाकर फसल को बिल्कुल बर्बाद कर देते हैं। Cabbage caterpillar बहुत ही खतरनाक होते हैं, अक्सर ये गोभियों पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद हम बता दें दोस्तों आपको कि जो Wooly Aphid जो होते हैं ये भी बहुत ख़तरनाक होते हैं। इस कीट के शरीर पर सफ़ेद फिलामेंट जैसे वैक्स की कोटिंग होती है जो सूत या ऊल जैसी लगती है। एकदम छोटे छोटे बहुत नन्हे नन्हे दिखाई देते हैं। पूरे इसके शरीर पे सफ़ेद जैसा एक वैक्स की लगती है कि कोटिंग पूरा हो चुका है, इस तरीके से देखने में लगते हैं। और ये बहुत ख़तरनाक होते हैं, अक्सर ये पत्तों के निचले सतह पे लगते हैं। उसके बाद हम बता दें आपको कि Earwig भी बहुत ही खतरनाक होता है और ये ज़्यादा डहलिया, गुलदाउदी, इसमें फूलों फूलों वाले पौधे पे बहुत ज़्यादा लगते हैं, क्योंकि फूलों वाले पौधे पे इसका भोजन बहुत तेज़ी से पनपता है। उसके बाद हम बात करते हैं Leaf Miner. Leaf Miner भी बहुत ख़तरनाक होता है। इसमें कई प्रकार के इंसेक्ट आते हैं, जैसे लार्वा हो गया, स्टेज में रहते हैं। लार्वा स्टेज में अगर रहते हैं तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा तेज़ी से इंसेक्ट फैलते हैं। और इन इंसेक्ट में कई तरह की मक्खियाँ, स्वाफाइल्स भी होती हैं, बेटलेस होते हैं जो पत्तियों पर जीवित रहते हैं, जिसे पत्तियों पर सफ़ेद धब्बे जैसे बन जाते हैं या फिर सफ़ेद ट्रेल्स बनी रहती है, जैसे आप देखेंगे लाइनिंग आकार की रेखाएं नुमा रहती है और बहुत ही खतरनाक है। पत्तियाँ पूरी तरीके से ख़राब हो जाती है, जब पत्तियाँ ख़राब हो जाएगी तो पौधे का खाना बनना रुक जाएगा। उसके बाद जो इंसेक्ट है Red Spider Mite. आपको हम बता दें कि छोटे-छोटे माइट्स होते हैं जो पत्तियों को नीचे रहते हैं और नीचे करते क्या है कि पत्तियों का रस ये चूस जाते हैं, जिससे पत्तियां चितकाबर से होने लगती है। और आपको बता दें कभी-कभी इसके द्वारा बनाए गए जाले भी पौधे पे आपको देखने को मिल जाएंगे। ये सभी जो हैं ये माइट के काम हैं और इस इससे आप पहचान सकते हैं कि हमारे पौधे पे माइट का प्रकोप है। उसके बाद हम बता दें आपको कि Gall Mite भी बहुत तेज़ी से आपके पौधे पर लगते हैं और ये माइट के आकार से भी छोटे-छोटे होते हैं, बहुत महीन महीन ये माइट्स होते हैं जो पौधे के पत्तियों के रस को चूसते हैं और चूसने के साथ पौधे की बिल्कुल ग्रोथ रुक जाती है। जब पत्तियों की ग्रोथ, पत्तियों खराब हो जाएगी पौधे का तो जाहिर सी बात है कि पौधे का ग्रोथ बिल्कुल रुक जाएगा। उसके अगर हम बात करें Root Maggot, ये बहुत खतरनाक इंसेक्ट है। ये पौधे के ऊपरी हिस्से के बजाय जड़ों की तरफ हमला बहुत तेज़ी से करते हैं और ये करते क्या है कि आपको दिखता उखता नहीं है, मिट्टी के नीचे रहते हैं और अगर जड़ों के को जाकर चूस कर अपना पेट भरते हैं और जड़ों को ख़राब कर देते हैं। बहुत ही खतरनाक ये इंसेक्ट होते हैं। उसके बाद हम बात करें MelyBug. MelyBug से तो बहुत लोग परेशान रहते हैं और इसकी जो पहचान बता दें आपको कि ये अपने शरीर से सफ़ेद वैक्स निकालते रहते हैं जो इसकी गुलाबी शरीर को ढककर इन्हें सफ़ेद बना देते हैं।
इसको जब वैक्स को ऊपर से हटाएंगे तो हल्का सा देखेंगे इनकी शरीर जो ऊपर जो सिरा होता है वो गुलाबी की तरह रहता है। और आपको बता दें कि ये टहनियों से चिपक कर उसमें रस को चूसते रहते हैं। जब किसी पौधे पर इनका बहुत ज़्यादा भयंकर हमला होता है तो टहनियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और धीरे धीरे पौधा सूख जाता है। उसके बाद हम बात करें Black Beetle, ये पत्तों के रस को चूस कर खाकर पत्ते को जालीदार बना देते हैं और पत्तियों को ख़राब कर देते हैं। इसकी यही पहचान है। और त्वचा के संपर्क में अगर ये कीट आते हैं तो जलन होने की संभावना रहता है। तो Black Beetle भी बहुत ख़तरनाक इंसेक्ट है। उसके बाद अगर हम बात करें Fruit Borer, तो Fruit Borer तो इतनी ख़तरनाक यह इंसेक्ट है कि इसके ऊपर अगर आप बहुत तेज़ी से हमला होता है और इसकी पहचान आपको बता दें कि कीट के फीमेल फूलों की कलियों के आसपास अंडे देते हैं और अंडे से निकलने के बाद लार्वा कलियों में घुस जाते हैं। आपको हम बता दें कि फूल के बाद जो फल बनने बनने पर भी ये उसमें पड़े रहते हैं और फल से ही पोषण प्राप्त करते हैं, फल से ही खाना खाते रहते हैं और फल को भी ख़राब करते हैं। और बाद में करते क्या कि फल को छेद कर बाहर चले आते हैं और बाहर जब आते हैं तो ज़मीन पे गिर जाते हैं और फिर बाद में आपको ये तंग करते हैं। आपको हम बता दें कि उसके बाद बहुत ही ख़तरनाक एक इंसेक्ट है जो <clears throat> बहुत तेज़ी से आपके पौधे पर लगता है, इसे बोलते हैं विल। ये लार्वा काट कर या चबा कर जड़ों को खा जाते हैं, जबकि जो पुरानी जो पत्तियां होती हैं उसको ये रात में ये ये खाते हैं। दिन में इसका प्रकोप बहुत कम दिखेंगे, तो बहुत ही ख़तरनाक है। दोस्तों आप बता दें कि जो मैंने कम से कम आपको 20 प्रकार के इंसेक्ट और पेस्ट के बारे में बताया है, तो अगर इसकी पहचान आप कर लेंगे तो आपको कंट्रोल करने में बहुत ही आसानी आपको होगी। तो पहचानना दोस्तों बहुत ज़रूरी है। आप अपने घरों में पौधे लगाएं ये बड़ी बात नहीं, बड़ी बात ये है कि आप अपने पौधे को रख रखाव कैसे करते हैं ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों आप कमेंट ज़रूर करिएगा कि इन इंसेक्ट और पेस्ट में सबसे अधिक आप किससे परेशान हैं, ताकि मैं इसका वीडियो आपको बाद में बना के दे दूँगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।